हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सब जो है अच्छे से रहिए, जो आप चाहते हैं इस साल आपको पूरी तरीके से मिले। फ्रेंड्स, ये वीडियो हम जो लेकर के आए हैं NIOS Deled के बारे में है। जैसे कि हम जब बताते हैं आपको कि NIOS Deled को लेकर के अभी क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, और हम सब यही प्रे करेंगे कि NIOS Deled के बच्चों के साथ जो अन्याय हुआ है वो न्याय में बदले और जल्द से जल्द जो है इन लोगों को एलिजिबल करार दिया जाए। कल हमने आपको एक वीडियो दिया, उसमें हमने आपको बताया था कि NIOS Deled को लेकर क्या क्या चीज़ें चल रही है। कल पटना में मीटिंग की बात थी, उस पे उससे रिलेटेड जो है क्या क्या चीज़ें निकल कर आई हैं, कौन कौन से पॉइंट्स पर बात हुई उस को तो मैं आपको बताऊंगी ही। साथ ही साथ आप लोग जो पर्सनली हमें मैसेज करके पूछ रहे हो, जो क्वेश्चंस रहते हैं आपके, उसको भी हम इसमें जो है आंसर करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना, जिससे जब भी NIOS Deled के बारे में कोई अपडेट दिया जाए आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। देखो, NIOS Deled को लेकर के कल पटना में गांधी मैदान में मीटिंग हुई है, लेकिन ठंड बहुत ज़्यादा है और हो सकता है इस ठंड की वजह से ज़्यादा लोग वहाँ पे पहुँचे नहीं, या हम ये भी कह सकते हैं कि जो लोग वहाँ पर पहुँचे हैं वो बहुत मुश्किलों से पहुँचे, क्योंकि जो लोग पहुँचे उनको भी अप्रिसिएशन करना बनता है, क्योंकि जैसे कि आप माहौल देख ही सकते हो, ठंड का पूरी तरीके से माहौल है, हर कोई जैकेट में है, स्वेटर में है। और तो क्योंकि कल वहाँ पर जिन बातों पर चर्चा होने वाली थी उन बातों के लिए जो है जैसे बताया गया था कि number of students, number of अभ्यर्थी ज़्यादा चाहिए थे, वो नहीं आ पाए। फिर भी जो जो बातें हुई हैं, आपने पप्पू सर का जो है इंटरव्यू देखा ही हो, उसमें उन्होंने जो है बहुत सारी बातें बोली हैं। हम ये ज़रूर बोलेंगे कि हर कोई जो भी इसमें लगा हुआ है NIOS Deled को लेकर के अपने लेवल से इसको आगे लेकर के जा रहे हैं। अभी मेन मुद्दा ये बन गया है कि NIOS Deled को जो है आपको यहाँ पर मान्य करवाना है। मान्य करवाने का मतलब है कि डिग्री जो है मान्य हो। अब वो अलग अलग तरीके आप लोग ले सकते हो, इसमें कोई डाउट नहीं है। हाँ, लेकिन एक बात जरूर है, रिव्यू पिटिशन की जो भी बात कर रहे हैं, जैसे कि अभी कल मुझे 2-3 मैसेजेस ऐसे आए थे जिसमें आप लोगों का यही क्वेश्चन था कि रिव्यू पिटिशन के लिए क्यों नहीं जा रहे हैं। देखिए, रिव्यू पिटिशन के लिए जाने का मतलब कुछ नहीं बनेगा, ये मैंने आपको पहले भी बताया है। इसलिए रिव्यू पिटिशन का मतलब होता है कि सुप्रीम कोर्ट को आप फिर से अपने डिसीजन पे, फैसला पे फिर से विचार करने के लिए बोल रहे हो। और आप कब विचार करने के लिए बोलोगे? जब आपके पास कुछ पॉइंट्स होंगे उसके आधार पर ही बोलोगे। तो अभी फिलहाल NIOS Deled के पास ऐसा कोई पॉइंट नहीं है कि रिव्यू के लिए जा सके, तो जाने का कोई मतलब नहीं। अगर जाएंगे तो फिर वहां से जो है पॉजिटिव रिस्पॉन्स ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है, इसलिए नहीं जा रहे। ये आपका एक क्वेश्चन था। कल जो मीटिंग हुई है उसमें जो चर्चा हुई है, खास करके उन स्टूडेंट्स के लिए बात की गई है जिनका जो है बीपीएससी में अभी सिलेक्शन हो गया था, हटा दिया गया है, या फिर केवीएस में NIOS Deled का लेकिन हटा दिया गया है, तो उन लोगों के लिए बात हुई। साथ ही साथ में जो है ये भी बातें हो रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दायर करने को लेकर के जो है बातें हैं, जिसमें कि कपिल सिब्बल जी को लेने की बात हो रही है, उस पर चर्चा है और उसके लिए सभी लोगों को मिल कर के साथ में आना होगा। यही चीजें हैं। जैसे अभी आप लोग यहाँ पर फोटो में देख सकते हो कि कुछ कितने ही लोग जो है यहाँ पर आए हुए हैं। क्या इतने लोगों से NIOS Deled को जीता जा सकता है? जाहिर सी बात है कि NIOS Deled की मान्यता दिलाई जा सकती है, तो आपका भी आंसर आएगा नहीं। तो यही जो चीजें हैं वो निकल कर आई है कि कल हो सकता है कि ठंड की वजह से ज़्यादा लोग नहीं पहुंच पाए हैं, इसलिए फिर से एक बार मीटिंग रखने की बात है। जब भी डेट और जिस तरह से भी चीज़ें होंगी हम आपको बिल्कुल इन्फॉर्म करेंगे। फिलहाल के लिए जो है यही सारी चीज़ें चल रही हैं कि एक तो सुप्रीम कोर्ट में फैसला जो है, सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने की मांग है, और दूसरा जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट वाला अपडेट है जो हमने आपको पहले भी दिया था कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी एक याचिका दायर करने की बात हो रही है। अच्छा, इसी बीच में कुछ लोग जो है पटना हाई कोर्ट में भी ये मामला ले जाने की बात कर रहे हैं। तो पटना हाई कोर्ट में मामला, आप मेन बात है कि आप किसी भी हाई कोर्ट में या किसी भी सुप्रीम कोर्ट में मामला ले जाओ, मेन है आपका बुनियाद क्या होगा, आपका जो है बेस क्या होगा, आप किस बेस पे लेकर जाओगे। अगर आप ये लेकर के जाते हो कि NIOS Deled को जो है मान्य करवाना है या ये <clears throat> इस फैसले को फिर से जो पहले पटना हाई कोर्ट में हुआ है उसको फिर से अगर करवाना चाहते हो, तो वो उसका कोई मतलब नहीं बनेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जाहिर सी बात है पटना हाई कोर्ट से ऊपर है, तो वहां का फैसला हर हाई कोर्ट को मानना होता है, तो ये खारिज कर दी जाएगी। बट आप लोग का बुनियाद क्या है, बेस क्या है, पॉइंट क्या है इस पर, जैसे कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर जो बेस बनाया जा रहा है, वहां पे बनाया जा रहा है कि गैजेट अभी तक जारी क्यों नहीं हुआ, जो गैजेट जारी करने वाला डिपार्टमेंट है उनसे क्वेश्चन किया जा रहा है, उन पर जो है ये याचिका है। तो ये एक अलग थोड़ा सा अलग एक बोल सकते हो कि पॉइंट या अलग बुनियाद, एक अलग जो है चीजों को लेकर के जाया जा रहा है, तो वहां पे कुछ अलग एक बोल सकते हो कि चांस दिखाई दे रहा है। तो जो लोग भी ऐसा सोच रहे हैं पहले सही तरीके से जो है डिस्कशन कर ले, सभी तरीके से जो है आप बोल सकते हो कि सजेशन ले ले, फिर कोई फैसला ले, क्योंकि एक कोई भी गलत फैसला अगर आता है तो वो एक nios Deled या दो nios Deled के बच्चों को नहीं, पूरे भारत के, पूरे इंडिया के जो है nios Deled के बच्चों के ऊपर भारी हो सकता है। इसलिए कोई भी किसी भी तरीके का डिसीजन ले रहा है या किसी तरह के रास्ते को चुन रहा है तो थोड़ा सा सजेशन की ज़रूरत है, वो ज़रूर करें। आपस में मिल करके काम करेंगे तो इसका कुछ पॉजिटिव रिस्पॉन्स जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा। जहां तक बात है कि इसमें फैसला तो आना है आप ही के पक्ष में, लेकिन ऐसा बोलते हैं ना कि जो फैसला देर से आए उस फैसले का भी, जो जीत आपको देर से मिले उसका भी ज्यादा मतलब नहीं रह जाता है। जब पूरी वैकेंसीज आपके हाथ से निकल जाएगी और तब जाकर के ऐसा कुछ होगा तो उतना ज्यादा मतलब नहीं रहेगा उनके लिए जो इन्होंने nios से डीएलएड किया है। इसीलिए टाइम पर फैसला आना भी जरूरी है और इसके लिए सभी को मिल करके साथ में आना होगा। तो अभी के लिए nios Deled से यही है। कल गांधी मैदान का जो मीटिंग था वो उतना सक्सेसफुल नहीं रहा। आगे फिर से मीटिंग की बात हो रही है, फिर से जो है लोगों को इकट्ठा करने की बात हो रही है। इस पर जैसे ही डिटेल आएगा हम डेफिनेटली बताएंगे और इलाहाबाद हाई कोर्ट वाले मामले को भी अगर कोई भी डिटेल आता है तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। Till then take care everyone.